इसे राहत पाने के लिए हम आज नींबू और pudina ka sharbat बनाएंगे, जो कि बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाता है और ये पीने में भी बहुत स्वादिष्ट लगता है। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये nimbu pudina sharbat ज़रूर पसंद आएगा। Hello Everyone, Neelam's Kitchen में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो मुझे सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को Subscribe कीजिएगा बेल आइकन के साथ। तो चलिए ये ठंडा ठंडा refreshing sharbat बनाना शुरू करते हैं। nimbu pudina sharbat बनाने के लिए मैंने तीन मीडियम साइज के नींबू लिए हैं। इन्हें पानी से अच्छे से धो लिया है। अब हम नींबू का रस निकालेंगे। तो मैंने नींबू का रस निकाल लिया है। अब हम इसे स्ट्रेनर से छान लेंगे ताकि इसके जो ये बीज और रेशे हैं निकल जाएं। तो मैंने इसे ग्राइंडिंग जार में ही छान लिया है। अब हम इसमें pudina की पत्तियां डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक बाउल भर के pudina की पत्तियाँ ली हैं और इन्हें मैंने पानी से अच्छे से धो लिया है। अब हम इसमें आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर डाल देंगे, आधा छोटा चम्मच डालेंगे काली मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच काला नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल दीजिएगा। अब हम इसमें तीन चम्मच चीनी डाल देंगे, आइस क्यूब्स डाल देंगे। आइस क्यूब्स के मैंने टुकड़े कर लिए हैं। अब हम इसमें एक गिलास के लगभग ठंडा पानी डालेंगे। जार का ढक्कन बंद करेंगे और इसे ग्राइंड कर लेंगे। गर्मियों में nimbu pudina sharbat पीने से गर्मी से बहुत राहत मिलती है और इसे बनाने में बहुत ज़्यादा समय भी नहीं लगता। आप फटाफट से ये sharbat बना सकते हैं। तो हमने इसे ग्राइंड कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे स्ट्रेनर से छान लेंगे ताकि इसमें जो भी मोटा मोटा मटेरियल होगा वो निकल जाएगा। तो आप इसे छान कर ही इस्तेमाल कीजिएगा। तो ये हमारा nimbu pudina sharbat बनकर तैयार है। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। इसे सर्व करने के लिए मैंने कांच के गिलास लिए हैं। सबसे पहले हम गिलास में थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा काला नमक डालेंगे और इसके ऊपर हम आइस क्यूब्स डालेंगे, दो नींबू की स्लाइस डाल देंगे। अब हम इसके ऊपर ये नींबू और pudina ka sharbat डालेंगे जो हमने अभी बना कर रखा है। अब इसके ऊपर हम डालेंगे ठंडा पानी। बहुत ही टेस्टी और refreshing sharbat बनकर तैयार हुआ है। ठंडा पानी डालने के बाद हम इसे चम्मच से मिला देंगे। तो ये हमारा ठंडा ठंडा refreshing nimbu pudina sharbat बनकर रेडी है। आप इसे ठंडा ठंडा सर्व कीजिए। लेमन स्लाइस और मिंट लीफ से इसे गार्निश कर देंगे। तो आप इसे ट्राई कीजिएगा, पसंद आए तो अपने friends और family के साथ शेयर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.